सभी को मेरा नमस्कार मैं देवान चुआ और फिर आप लोग के सामने प्रस्तूत करती हूँ श्रीमत भगवत गीता के पकथम अध्या के ब्याली स्वेश लोग की व्याख्यां वर्ण संकर का यहां पर मतलब है जहां वर्ण या समाच की मर्यादाओं को सम्मान ना देते हुए गलत तरीके से गलत वर्णों के मिल से जब संतान की उत्पत्ती होती है तो वो सब कुछ खतम कर देती है इसलिए समाच के नियम बड़े सोच समझ कर बनाए गए हैं दोस्तों और इतने हजार वर्षों की सोच और नियमों को बिना सोचे समझे नहीं तो होना चाहिए अर्जोन इसी बात का वर्णन कर रहे हैं वर्ण संकर कुल घातियों को और कुल के नरक में ले जाने के लिए ही होता है लिप्त पिंडो और जलवक्रियों वाले अर्थात शाद्द और तरपन से वन्चित इतने पित्र लोग भी अधोगती को प्राप्त होते हैं तो ये 42 वे शलोग की व्याक्या कल मैं आप लोग के सामने फिर प्रस्तूत करूँगी नए शलोग की नई व्याक्या तब तक के लिए नमस्ते एंजै श्री कृष्ण